आप देख रहे हैं Tezkhabar24 और आपके साथ मैं हूं आज। Madhya pradesh की रीवा पुलिस ने नशे के खिलाफ एक बार फिर बड़ा अभियान छेड़ दिया है। पुलिस महानिरीक्षक चंचल शेखर व एसपी आबिद खान के निर्देश पर नशे के विरुद्ध शुरू किए गए इस अभियान में जिले भर में ताबड़तोड़ कार्रवाइयों का दौर चालू हो चुका है। बता दें कि इस अभियान के नशे में कारोबारियों के विरुद्ध कार्रवाई के लिए एसपी आबिद खान ने थानों को अतिरिक्त बल तक दे दिया है। सोमवार से एसपी के निर्देश पर शुरू हुए इस अभियान में रीवा की सुहागी पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल की है। सुहागी पुलिस ने यूपी से लाई जा रही 1.5 लाख कीमती नशीली कफ सिरप की खेप को पकड़ा है। दरअसल यह कार्रवाई सुहागी थाना प्रभारी कन्हैया बघेल व उनकी टीम ने मिलकर की है। बताया गया कि मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने घेराबंदी करते हुए यूपी की ओर से आ रही कार को पकड़ा, जिसकी तलाशी के दौरान 10 पेटी नशीली कफ सिरप की खेप बरामद की गई है, जिसकी अनुमानित कीमत तकरीबन 1.5 लाख रुपए आंकी जा रही है। बताया जा रहा है कि यह खेप यूपी से रीवा के रास्ते सीधी जिले के चुरहट ले जाई जा रही थी। कार में यूपी के ही 2 युवक सवार थे। मामले में आरोपियों के विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध कर कार्रवाई की जा रही है।
दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। ये जो है, ये हम लोग नाइट गश्त में थे तो हमें मुखबिर द्वारा सूचना मिली कि इलाहाबाद से एक वैगनआर गाड़ी है, उसमें कोरेक्स की खेप लाई जा रही है।
जी सर।
तो इसी की घेराबंदी हम लोगों ने टोल प्लाजा के पास की।
जी।
तो जब गाड़ी को, संदिग्ध गाड़ी को रुकवाया गया तो उस पर दो लोग बैठे मिले हम लोगों को।
जी। जी।
तो जब पीछे उनको चेक किया गया तो पीछे की सीट पर 10 पेटी कोरेक्स जो थी वो कपड़े से ढकी हुई रखी थी।
जी।
ये बताते हैं इलाहाबाद से लेके आए हैं।
तो क्या सर जिनके द्वारा इन्हें माल दिया गया है, क्या उनके ऊपर भी मामला दर्ज किया जाएगा?
हाँ, पता लगा रहे हैं कि कौन लोग हैं जो इस टाइप का काम करते हैं वहाँ से, क्योंकि शायद वहाँ जैसा अपने यहाँ बैन है एमपी में, शायद वहाँ इस टाइप का बैन नहीं है।
जी। जी।
अपने यहाँ बिल्कुल भी नहीं मिलती है कोरेक्स।
जी।
वहाँ
पकड़े गए आरोपी सर कहाँ के बताए जा रहे हैं?
ये पकड़े गए आरोपी जो हैं, एक का नाम है सुनील उर्फ सूर्यकांत पटेल, ये हैं अचनका लॉ, जौनपुर उत्तर प्रदेश।
जी। जी। जी।
और एक है शिवेंद्र कुमार कुशवाहा, ये हैं अंदावा थाना सरायनाथ, जिला प्रयागराज उत्तर प्रदेश के।
जी। जी। ये कहाँ लाई जा रही थी सर अपने जिले में यह खेप?
इनका कहना है कि चुरहट के लोग हैं जो बुलवाए थे, हाँ, तो वहाँ देने जा रहे थे ये लोग।
जी। जी।
इधर नशे के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान में शहर की चौराहटा पुलिस ने भी नरौरा गांव में दबिश देते हुए ब्रजेश पटेल नामक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जिसकी निशानदेही पर 12 पेटी शराब जब्त की गई है, जिसमें देसी व अंग्रेजी शराब मिलाकर शामिल है। इसी तरह से शहर सहित जिले भर के विभिन्न थानों में नशे के विरुद्ध अलग अलग कार्रवाइयां की गई हैं।